नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल वोल्ड स्काई में पेट की निचले हिस्से को पेडू या पेल्विस कहा जाता है इसमें पेट के निचले हिस्से की आते मूतराश्य और अंडाश्य शामिल होते हैं पेडू के दर्द से मतलब इन में से किसी आंग या इनके आसपास की हड़ियों या मास्रीशों में होने वाला दर्द महलाओं में मासिक धर्म के दौरान पेडू का दर्द आम बात है देश में हर तीन में से एक महिला अपने जीवन में किसी ने किसी स्तर पर इस दर्द से पीड़त है कई बार यह दर्द थोड़ी देर में अपने आप चला जाता है लेकिन यदि लंबे समय तक रहता है या बार-बार होता है तो दॉक्टर को दिखाना चाहिए एक्सपर्ट्स के नुसार पेड़ू का दर्द किसी एक स्थान पर हो सकता है या एक दूसरे से स्थान पर जा सकता है इसकी शुरुवात पेट और जांग के बीच दर्द से होती है कुछ मामले में कूलों के आसपास भी पेड़ू का दर्द महसूस किया जाता है महिलाओं में अडाशे के गाठ के कारण पेडू का दर्द हो सकता है चले बात करते हैं पेडू के दर्द के लक्षन की पेशाब में खूनाना, पेशाब करने में समस्या, पेशाब में बद्बू, मासिक धर्म के दोरान एठन या दर्द, कब्स या दस्त, पेट फूलना या पेट में गैस होना बुखार आप सवाल उठता है कि क्यों खतरनाक है पेडू का दर्द बारबर होने वाले पेडू के दर्द को हलके में नहीं लेना चाहिए खासतोर पर ये महलाओं में गंभीर बिमारी का कारण हो सकता है कई महलाओं के अंडाशें में गाठ होती है इसके कारण पेडू में दर्द होता है उम्र के साथ मास्पेश या कम्जोर होने पर महलाओं कोई दर्द होता है अधिकांश मामले में appendix, urine infection, गुर्दे का संक्रमन, kidney stone या यौन संक्रमन से जड़ी बिमारी इसका कारण होते हैं इसलिए सला दी जाती है कि पेडू के दर्द से दूर रहना है तो सुरक्षित यौन संबन बनाए साथ ही kidney stone के बचाव के लिए ज़ादा पानी पीने की सला दी जाती है तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक है चैनल को सब्सक्राइब पढ़ना ना भूले